नमस्कार, अब हम लोग एनाटॉमी के एक नए टॉपिक में बात करेंगे OESOPHAGUS के बारे में। OESOPHAGUS जिसे हम फूड पाइप भी कहते हैं, इसकी लेंथ कितनी होती है इस पर बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसकी लेंथ 10 इंचेस होती है, जिसे आप 25 सेंटीमीटर भी कह सकते हैं। हमारे बॉडी में कौन-कौन से ऐसे दूसरे स्ट्रक्चर हैं जिनकी लेंथ 10 इंच होती है, उनके नाम जानना जरूरी है। तो यहाँ पर ureter, duodenum, male ureter, urethra, male urethra की एक्चुअल जो रेंज बताई जाती है वो 9 टू 11 इंच बताई जाती है। तो इसलिए आप समझ सकते हैं कि ये एवरेज 10 इंच के कैटेगरी में आ गया। तो ureter, urethra, sorry ureter, duodenum और मेल का यूरेथ्रा, इन सभी का सेम साइज होता है। ये एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। और याद रखिएगा कि OESOPHAGUS सी सिक्स से स्टार्ट होकर के टी इलेवन वर्टिब्रा तक इसकी एक्सटेंशन होती है। OESOPHAGUS के लेंथ के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया। OESOPHAGUS की विड्थ भी जान लें, इसकी चौड़ाई 2 सेंटीमीटर होती है। इसका ल्यूमेन आमतौर पर क्लोज्ड रहता है, कोलैप्स्ड रहता है। जब हम, अ, पैसेज ऑफ फूड के समय इसे देखते हैं उसी समय ये डायलेट करता है। आमतौर पर इसका ल्यूमेन कोलैप्स्ड होता है। इसके बाद हम बात करेंगे आर्टेरियल सप्लाई के बारे में। तो आप देखेंगे, अ, आर्टेरियल सप्लाई चूंकि इसकी लेंथ बहुत बड़ी होती है इसलिए अलग-अलग रीजन में अलग-अलग ब्लड सप्लाई मिलती है। OESOPHAGUS के तीन पार्ट बेसिकली देखे गए हैं, सर्वाइकल पार्ट, थोरेसिक पार्ट और एब्डोमिनल पार्ट। इसमें से थोरेसिक पार्ट सबसे बड़ा होता है, एब्डोमिनल पार्ट सबसे छोटा होता है। इसके डिफरेंट पार्ट्स में ब्लड सप्लाई कैसे मिलेगी इसको समझने के लिए इस इमेज को मैं जूम कर रहा हूं ताकि मैं हर एक पार्ट में ब्लड सप्लाई को बेहतर तरीके से आपके सामने दिखा सकूं। तो आप देखेंगे सर्वाइकल पार्ट ऑफ OESOPHAGUS में blood supply inferior thyroid artery के ओसोफेजियल ब्रांच के द्वारा होता है। तो आप ये जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं ये सबक्लेवियन आर्टरी है। सबक्लेवियन आर्टरी का थायरोसर्वाइकल ट्रंक की ब्रांच होती है inferior thyroid artery. Inferior thyroid artery की एक ब्रांच है ओसोफेजियल जो ब्रांच होती है उसके द्वारा आप देखेंगे सर्वाइकल पार्ट ऑफ OESOPHAGUS को ब्लड सप्लाई मिलती है। तो याद रखिएगा इंफीरियर थायराइड आर्टरी किसकी ब्रांच है, थायरोसर्वाइकल ट्रंक की। थायरोसर्वाइकल ट्रंक किसकी ब्रांच होगी, सबक्लेवियन आर्टरी की। इसके बारे में हम लोग पहले चर्चा कर चुके हैं। तो यहां पर यही दिखाया गया है arch of aorta. Arch of aorta से ये सबक्लेवियन आर्टरी है। सबक्लेवियन आर्टरी से थायरोसर्वाइकल ट्रंक की एक ब्रांच निकली है इंफीरियर थायराइड आर्टरी। इसके बाद जब हम थोड़ा और नीचे की ओर उतरते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर जो ब्लड सप्लाई मिलेगी वो खास तौर पर थोरेसिक पार्ट में डिसेंडिंग थोरेसिक एआर्टा की ब्रांचेस से मिलती है। तो यहाँ पर आप देखिए डिसेंडिंग थोरेसिक एआर्टा अपनी डायरेक्ट ब्रांचिंग देती है। इसके अलावा ब्रोंकियल आर्टरीज भी थोरेसिक पार्ट ऑफ OESOPHAGUS को अपनी सप्लाई देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्रोंकियल आर्टरी, वही ब्रोंकियल आर्टरीज जो यहाँ पर दिखाई गई हैं, ये थोरेसिक पार्ट ऑफ OESOPHAGUS को अपनी ब्लड सप्लाई देती हैं। थोड़ा और नीचे की ओर जब हम चलते हैं तो जब OESOPHAGUS के एब्डोमिनल पार्ट में हम पहुंचते हैं तो यहां पर blood supply left inferior phrenic artery के द्वारा आपको यहां पर याद रखना होगा, लेफ्ट इंफीरियर फ्रेनिक आर्टरी की ब्लड सप्लाई इसके पार्ट्स को मिलती है। यहीं पर फ्रेनिक आप समझ सकते हैं डायफ्राम है, तो लेफ्ट साइड में है, इसलिए लेफ्ट इंफीरियर फ्रेनिक आर्टरी की सप्लाई। इसके अलावा लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी की असेंडिंग ब्रांचेस इसे सप्लाई देती हैं। तो आप देखेंगे लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी की असेंडिंग ब्रांचेस भी यहां पर ब्लड सप्लाई देती हैं और इस तरीके से इसके डिफरेंट पार्ट्स में हम डिफरेंट ब्लड सप्लाई को देखते हैं। रिकॉल करें, शॉर्टेस्ट पार्ट कौन सा है? Abdominal part. लॉन्गेस्ट पार्ट कौन सा है? Thoracic part. इस चीज को आपको याद रखना होगा। फिर जब हम ब्लड सप्लाई की बात किए थे तो याद होगा cervical part inferior thyroid artery के द्वारा। थोरेसिक पार्ट की दो सप्लाई हमने बताया था। यहां पर ओसोफेजियल ब्रांच जो निकलती हैं थोरेसिक एआर्टा से, उसको हम लोगों ने देखा था। इसके अलावा मैंने आपको बताया था ब्रोंकियल आर्टरी की सप्लाई भी मिलती है। तो आप थोरेसिक एआर्टा से डायरेक्ट ओसोफेजियल जो ब्रांचेस निकली थी उसके बारे में देखा था इमेज में। ब्रोंकियल आर्टरी भी अपनी सप्लाई देती है, इसको भी मैंने आपको दिखाया था। एब्डोमिनल पार्ट में जब हम पहुंचे थे तो मैंने आपको बताया था ना ओसोफेजियल पार्ट ऑफ या ओसोफेजियल ब्रांच जिसे हम कहते हैं, ये ब्रांच है, पार्ट की बजाय ब्रांच कहें ज्यादा सही होगा। तो oesophageal branch of left gastric artery और इंफीरियर फ्रेनिक आर्टरी की ब्रांचेस यहां पर एब्डोमिनल पार्ट ऑफ OESOPHAGUS को ब्लड सप्लाई देती हैं। आपको ये सारी इमेजेस पता होना चाहिए।
यहाँ पर लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी की जब हम बात कर रहे थे तो उसी के साथ ही साथ हमें सिलियक ट्रंक को भी थोड़ा सा समझ लेना चाहिए। एब्डोमिनल एओर्टा से निकलता है सिलियक ट्रंक, जिसकी थ्री ब्रांचेस होती हैं, common hepatic artery, splenic artery और लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी। यहाँ पर आप देख सकते हैं सिलियक ट्रंक है ये हिस्सा जिसको ब्लू कलर से दिखाया गया है, जिसके थ्री ब्रांचेस हैं। एक कॉमन हेपेटिक, कॉमन हेपेटिक इसलिए क्योंकि आगे इसके कई सारे ब्रांचेस होंगे जो कि आसपास के स्ट्रक्चर को न सिर्फ हेपेटिक को बल्कि दूसरे स्ट्रक्चर्स को भी सपोर्ट करते, इसलिए कॉमन हेपेटिक नाम दिया गया। एक लेफ्ट गैस्ट्रिक होगा और एक होगा स्प्लेनिक। तो इसके थ्री, थ्री ब्रांचेस हैं। ये ब्रांचेस कैसे क्या करते हैं उसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। अभी सिर्फ इतना समझना है कि लेफ्ट गैस्ट्रिक एक ब्रांच है सिलियक ट्रंक का, जिसकी oesophageal branch abdominal part of oesophagus को अपनी ब्लड सप्लाई देता है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे हिस्टोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स की फाइंडिंग के बारे में। OESOPHAGUS के हिस्टोलॉजिकल स्ट्रक्चर को जब हम देखने का प्रयास करते हैं तो oesophagus stratified squamous non keratinized epithelium के द्वारा लाइंड होता है। इसके निचले हिस्से को छोड़ दिया जाए तो इसका यही पैटर्न हमें देखने को मिलता है। कैसा? Stratified squamous non keratinized epithelium देखने को मिलेगा, एक्सेप्ट इसके लोवेस्ट पार्ट में जहां पर आपको सिंपल कॉल्यूमिनर एपिथेलियम की लाइनिंग देखने को मिलती है। तो यहां पर लोवेस्ट पार्ट में simple columnar type of epithelium का लाइनिंग आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद हम लोग बात करेंगे वेनस ड्रेनेज के बारे में। तो वीनस ड्रेनेज की जब हम बात करते हैं तो सर्वाइकल पार्ट की venous drainage inferior thyroid vein के द्वारा होता है। इसके बाद जब हम नीचे की ओर उतरते हैं, थोरेसिक पार्ट की बात करते हैं, तो थोरेसिक पार्ट में जो वीनस ड्रेनेज होती है वो एजाइगस वेन और हेमी एजाइगस वेन के द्वारा होती है। तो आप देखें थोरेसिक पार्ट ऑफ OESOPHAGUS की वीनस ड्रेनेज एजाइगस और हेमी एजाइगस वेन के द्वारा हो रही है। इस चीज को यहां पर हम अप्रिशिएट कर सकते हैं। इसके बारे में हम आगे और डिटेल में चर्चा करेंगे। अभी सिर्फ नॉर्मल जो बेसिक जो पॉइंट्स है उसको हम यहां पर देख रहे हैं। इसके बाद हम आएंगे एब्डोमिनल पार्ट्स की ओर। यहां पर आप देखेंगे वीनस ड्रेनेज लोअर पार्ट में, एब्डोमिनल पार्ट में जब हम देखते हैं तो यहां पर पोर्टल वेन की एक ट्रिब्यूटरी है लेफ्ट गैस्ट्रिक वेन, उसके द्वारा यहां पर वीनस ड्रेनेज होता है। तो आप देखिए पोर्टल वेन की ट्रिब्यूटरी लेफ्ट गैस्ट्रिक वेन्स यहाँ पर एक काम कर रहे हैं। इसके अलावा आप इसी इमेज में, जिसका मैं दूसरा मॉडल आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूं, जहां पर पोर्टल वेन की ट्रिब्यूटरी है gastric vein, left gastric vein या शॉर्ट गैस्ट्रिक वेन। इसके अलावा यहां पर कोरोनरी वेन भी अपनी आ, इसकी मदद से भी ड्रेनेज होता है। ये पोर्टल वेन की ब्रांचेस और ऊपर से आप देख रहे हैं इंफीरियर वेना केवा की एक ट्रिब्यूटरी है hemi azygos vein. Hemi azygos vein जो कि इंफीरियर वेना केवा का एक ट्रिब्यूटरी है, वो भी venous drainage abdominal part of oesophagus की करती है। आप देखना चाहें तो सीधे तौर पर कई एंगल से देख सकते हैं। जो गैस्ट्रिक वेन है, लेफ्ट गैस्ट्रिक वेन जिसे मैं कह रहा हूं, इसको आप शॉर्ट गैस्ट्रिक वेन और इसके अलावा कोरोनरी वेन्स को भी आप यहां पर देख पा रहे हैं। ये पोर्टल वेन की ब्रांचेस हैं और ऊपर से आ रहा है, आप देख सकते हैं ये मोटी सी जो वेनस चैनल है, ये एक्चुअल में इंफीरियर वेना केवा है जिसकी एक ट्रिब्यूटरी है हेमी एजाइगस वेन, वो भी यहां पर वेनस ड्रेनेज कराती है। अलग अलग इमेज में मैंने दिखाया। सीधे तौर पर मैं आपको समझाना चाहता हूं कि एब्डोमिनल पार्ट ऑफ OESOPHAGUS में पोर्टोकेवल एनास्टोमोसिस होता है। पोर्टल वेन और इंफीरियर वेना केवा के वेन्स के बीच में इस पार्ट में एनास्टोमोसिस होता है। यहां पर कई सारे साइट्स हैं हमारी बॉडी में जहां पर पोर्टोकेवल एनास्टोमोसिस होता है। एक साइट यहां पर आपको दिखाया गया है। इसी तरीके से बॉडी में और भी साइट्स हैं जहां पर पोर्टोकेवल एनास्टोमोसिस होता है। तो आप देख सकते हैं दूसरा पार्ट अम्बिलिकस के पास में और तीसरा पार्ट आप देख सकते हैं यहां बहुत सारे पार्ट्स हैं जिसके बारे में हम आगे आपके साथ चर्चा करेंगे। इसको डिटेल में अभी हम नहीं आपके साथ डिस्कस कर सकते हैं। पोर्टोकेवल एनास्टोमोसिस को बहुत अच्छे तरीके से हम समझ सकते हैं। पोर्टाकेवल एनास्टोमोसिस क्या होता है उसको इस इमेज में हम आपके साथ डिस्कस कर सकते हैं। तो आप देखेंगे जो एओर्टा की ब्रांचेज OESOPHAGUS, रेक्टम और अम्बिलिकस के पार्ट में जहां पर पोर्टाकेवल एनास्टोमोसिस बनते हैं, उस हिस्से में आप देखेंगे वहां पर वीनस ड्रेनेज दो तरीके से होते हैं। एक नॉर्मल वीनस ड्रेनेज जो कि इंफीरियर वेना केवा के ट्रिब्यूटरीज के रूप में यहां पर आपको देखने को मिलेंगे। दूसरा पोर्टल वेन के ट्रिब्यूटरीज के द्वारा वीनस ड्रेनेज होता है। ये दो वीनस ड्रेनेज होते हैं और इनके बीच में यहां पर एनास्टोमोसिस होता है। कहां कहां? रेक्टम के पास, अम्बिलिकस के पास, OESOPHAGUS के पास। ये चीजें मैंने आपको इमेज में दिखाया था, उसका एक सिंप्लीफाइड वर्जन आपको यहां पर हम डिस्कस कर रहे हैं।
अब सवाल आता है पोर्टल हाइपरटेंशन क्या होता है? तो आप देखेंगे सिरोसिस ऑफ लीवर की कंडीशन में जब वीनस ड्रेनेज आगे नहीं जाएगा, लीवर सिरोसिस हो गई है, लीवर स्टिफ हो चुका है, वो प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पा रहा है, तो वीनस ड्रेनेज नहीं हो पाएगा। इसके कारण यहाँ जो वीनस कलेक्शन है पोर्टल वेन का, ये बैक प्रेशर मारेगा। जब ये बैक प्रेशर पोर्टल सर्कुलेशन में आएगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पोर्टल सर्कुलेशन में बैक प्रेशर पड़ेगा, यहाँ पर वीनस फ्लूइड एक्युमुलेट होता जाएगा, जिसके कारण जो कोलेट्रल चैनल्स हैं पोर्टा केवल एनास्टोमोसिस के, वो खुल जाएंगे, डायलेट हो जाएंगे, टॉर्चुअस हो जाएंगे, जिसके कारण वेरिसेस बन जाते हैं, वेरिसेस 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 बन जाते हैं। यहाँ पर ओसोफेगल वेरिसेस जो हम कहते हैं वो यहाँ पर डेवलप हो सकता है। तो ओसोफेजियल वेरिसेस रप्चर हो जाएं तो इसके कारण हेमेटोमेसिस हो सकता है। जिस पार्ट में जहां कहीं भी होगा उस तरीके के आपको क्लिनिकल फीचर्स मिलेंगे। अभी हम बात कर रहे हैं OESOPHAGUS की, तो OESOPHAGUS में वोमिटिंग ऑफ ब्लड या हेमेटोमेसिस के साथ ओसोफेजियल वेरिसेस की प्रेजेंटेशन होती है। इसी तरीके से आप दूसरे पार्ट्स में भी देख सकते हैं उसी इमेज की मदद से। यहाँ पर आप देखेंगे जो डार्क ब्लू है ये एक्चुअल में पोर्टल सर्कुलेशन के बारे में बता रहा है। आप देखिए डार्क जो कलर से दिखाया गया है, लाइट ब्लू कलर से जो वेनस चैनल दिखाए गए हैं, वीनस ट्रिब्यूटरीज दिखाई गई हैं, ये इंफीरियर वेना केवा में जाकर के मिलेंगी। तो आप देख सकते हैं यहां पर भी पोर्टा केवल एनास्टोमोसिस होता है। इसी तरीके से आप रेक्टम के पास में देख सकते हैं। आप देखेंगे अल्टीमेटली इंफीरियर वेना केवा यानी केवा वेना केवा का जो भी यहाँ ट्रिब्यूटरीज हैं और पोर्टल वेन के जो ट्रिब्यूटरीज हैं उनके बीच में यहाँ एनास्टोमोसिस होती है। इस इमेज में आप क्लियरली देख सकते हैं किस तरीके से लिवर सिरोसिस के बाद जो पोर्टल सर्कुलेशन है उसमें एक बैक फ्लो आ रहा है, बैक प्रेशर आ रहा है, जिसके कारण जो पोर्टा केवल एनास्टोमोसिस के साइट्स हैं वहां पर कोलेट्रल चैनल्स ओपन हो जाते हैं। आप देखिए, और इसके कारण ओएसोफेजियल वेरिसेस बन जाते हैं। आप इंडोस्कोपिक व्यू में इसको प्रॉपरली देख पाएंगे। ये देखिए किस तरीके से ये डायलेट हुए, यहाँ पर पोर्टा केवल एनास्टोमोसिस के साइट किस तरीके से यहाँ पर डायलेट किए हुए हैं, ये इंडोस्कोपिक व्यू में प्रॉपरली देखने को मिलता है। इस दौरान ये टीयर हो सकते हैं, जिसके कारण वॉमिटिंग ऑफ ब्लड या हेमेटोमेसिस हो सकता है। इसके बाद हम OESOPHAGUS के मस्कुलर पार्ट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर हिस्टोलॉजिकल स्ट्रक्चर, वीनस ड्रेनेज, उसके बारे में डिस्कस किया हम लोगों ने। वीनस ड्रेनेज का अप्लाइड कॉन्सेप्ट हम लोगों ने समझा, हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से पोर्टा केवल एनास्टोमोसिस होती है। उसके बाद अब हमारा पार्ट है मस्कुलर पार्ट्स की नेचर को समझने का। अपर वन थर्ड ऑफ OESOPHAGUS में स्ट्राइएटेड मसल्स पाए जाते हैं, जिसे हम स्केलेटल मसल कहते हैं, जबकि लोअर वन थर्ड में स्मूथ मसल या नॉन स्ट्राइएटेड मसल्स पाए जाते हैं। बीच में दोनों ही कंडीशंस देखने को मिलती है। तो इस बात को हमें याद रखना है, upper one third, middle one third और लोअर वन थर्ड में क्या-क्या कंडीशंस होती हैं उसको हमारी जानकारी में होना चाहिए। अब नेक्स्ट टॉपिक जो हम इसमें लेंगे वो है लोअर एसोफेगिस, ओएसोफेजियल रीजन में मेटाप्लास्टिक चेंजेस। यहां पर मेटाप्लेसिया कैसे होता है, तो आप देखेंगे कई बार लोअर OESOPHAGUS के पार्ट में जो सिंपल कॉलमनर एपिथेलियम होता है ये ऊपर की ओर चढ़ जाता है और इस दौरान आप देखेंगे ये जो मेटाप्लेसिया होता है इसको हम सर्जरी में बहुत डिटेल में पढ़ते हैं, हम पैथोलॉजी में बहुत डिटेल में पढ़ते हैं। इस कंडीशन को हम बैरेट्स OESOPHAGUS कहते हैं। ये बैरेट्स OESOPHAGUS की कंडीशन स्ट्रक्चर्स और मेटा सॉरी मेटा मैलिग्नेंसी के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रोन होती है। तो आपको याद रखना है कि लोअर OESOPHAGUS का सिंपल कॉलमनर एपिथेलियम कई बार ऊपर की ओर एक्सटेंड कर जाता है। क्यों एक्सटेंड करता है उसको अभी मैं आपके साथ चर्चा करूंगा। इतना समझना कि बैरेट्स OESOPHAGUS की कंडीशन डेवलप होने पर स्क्वैमो कॉल्यूमिनर जंक्शन ऊपर की ओर शिफ्ट हो जाता है। यहां पर जो कॉल्यूमिनर एपिथेलियल सेल्स होती हैं ये ऊपर तक शिफ्ट हो जाती हैं। इसका कारण क्या है इसको आप डिस्कस करते हैं पैथोलॉजी में, जिसमें हम पढ़ते हैं कि गैस्ट्रिक रिफ्लक्स गर्ड की कंडीशन में, गैस्ट्रिक रिफ्लक्स की कंडीशन में जैसे जैसे जो भी एसिडिक एनवायरनमेंट है ये ऊपर की ओर चढ़ता है तो इस एनवायरनमेंट को के साथ जीने के लिए ओएसोफेजियल सेल्स जो एपिथेलियल सेल्स हैं वो स्क्वैमस की बजाय कॉल्यूमिनर हो जाती हैं। कुछ वैसे ही कॉल्यूमिनर एपिथेलियम की सेल्स जैसा स्टमक में पाया जाता है। तो स्टमक के जैसा पूरा का पूरा एनवायरनमेंट ऊपर तक जाता है और स्टमक का एसिडिटी यहाँ पर ऊपर की ओर जा रही है, इसलिए पूरा का पूरा एनवायरनमेंट यहाँ पर चेंज हो जाता है, जिसको हम मेटाप्लास्टिक चेंजेस या मेटाप्लेसिया कहते हैं। इस कंडीशन की खास बात यह होती है कि ये बैरेट्स OESOPHAGUS की कंडीशन है जहां पर स्ट्रक्चर्स बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, मैलिग्नेंसी बहुत ज़्यादा होने के चांसेस होते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि एसिडिक एनवायरनमेंट में तुरंत ही यहाँ पर मेटाप्लास्टिक चेंजेस नहीं होंगे। स्टार्टिंग में तो जब एसिडिक रिफ्लक्स होगा तो सीधे तौर पर यहाँ की वॉल्स डैमेज होंगी स्टार्टिंग में, बाद में वो कॉलमनर में बदलेंगे। तो यहाँ पर होगा क्या है, जब यहाँ की वॉल्स डैमेज होती हैं तो वहाँ हीलिंग की प्रोसेस होगी। हीलिंग होने की वजह से यहाँ पे स्ट्रक्चर्स डेवलप होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे। चूँकि लगातार नया एनवायरनमेंट मिल रहा है, इसलिए मैलिग्नेंसी की कंडीशन भी हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। बैरेट्स OESOPHAGUS की कंडीशन की वजह से ही एक कॉमन क्वेश्चन पूछा जाता है, commonest site of malignancy in oesophagus वो लोअर वन थर्ड पार्ट होता है। इस तरीके के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके बाद हम एक मोटिलिटी डिसऑर्डर के बारे में डिस्कस करेंगे। हम एक्लेशिया कार्डिया के बारे में बात करेंगे। तो एक्लेशिया कार्डिया है क्या? ये मोटिलिटी डिसऑर्डर है। ये होती क्यों है उसके बारे में अब चर्चा करना है। आमतौर पर OESOPHAGUS में कोऑर्डिनेटेड पेरिस्टालसिस मूवमेंट के द्वारा फूड इस फूड पाइप के से होते हुए स्टमक में पहुंचता है। लेकिन अगर ओसोफेजियल मोटिलिटी का डिसऑर्डर हो जाए तो इसके कारण क्या होगा? लोअर ओसोफेजियल स्फिंक्टर्स स्पाज्म हो जाएगा, वहां पर वो डायलेट नहीं कर पाएंगी, वो रिलैक्स नहीं हो पाती हैं। तो इसीलिए एक्लेसिया एक ग्रीक टर्म है जिसका मतलब होता है डज not relax. तो एक्लेशिया जो कि ग्रीक टर्म है उसका मतलब हम लोगों ने समझा, और ये अपने आप में बताता है कि न्यूरोमस्कुलर इनकोऑर्डिनेशन की वजह से लोअर ओसोफेजियल स्फिंक्टर का स्पाज्म होने की वजह से फूड लगातार इकट्ठा होता रहेगा OESOPHAGUS में। आप देख पाएंगे यहां पर चूंकि स्फिंक्टर प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है तो लगातार फूड यहां एक्युमुलेट होता जाएगा और ये प्रोजेक्टाइल वोमिटिंग के साथ इसके पेशेंट प्रेजेंट करते हैं। आप यहां पर कंडीशन देख सकते हैं कैसा आपको दिखेगा। यहां क्वेश्चन पूछा जाता है एक्लेशिया कार्डिया में न्यूरोमस्कुलर कोऑर्डिनेशन की प्रॉब्लम होती है। तो यहां पर होता क्या है, ये आ, क्या कॉन्जेनाइटल कॉजेज इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं? तो याद रखिएगा अधिकतर मामलों में कॉन्जेनाइटली माइंट्रिक प्लेक्सस जो नर्व्स होती हैं वो यहाँ पर अब्सेंट होती हैं। तो यहाँ पर congenital absence of ganglionic cell in myenteric plexus of nerves, उसकी वजह से एक्लेशिया कार्डिया की कंडीशन डेवलप होती है। मैंने आपको बताया ना कि यहाँ पर माइंट्रिक प्लेक्सस या ऑरबेक प्लेक्सस के प्रभावित होने से ये प्रॉब्लम अराइज होती है। हम जानते हैं जीआई ट्रैक का जनरल ऑर्गेनाइजेशन कुछ इस तरीके से होता है कि इसमें आप देखेंगे सबसे भीतर की ओर म्यूकोसा, जिसमें epithelium, lamina propria, muscularis mucosa के पार्ट्स होते हैं। इसके बाद सब म्यूकोसा का पार्ट, जिसमें आपको मिजनर्स प्लेक्सस या सब म्यूकोसल प्लेक्सस देखने को मिलता है। इसके बाद मस्कुलरिस प्रॉप्रिया होता है, जिसमें सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडनल मसल्स के बीच में ऑरबैक्स प्लेक्सस या माइंट्रिक प्लेक्सस होते हैं। ये अब्सेंट हो जाते हैं एक्लेशिया कार्डिया की कंडीशन में। मस्कुलरिस प्रॉप्रिया के बाहर सिरोसा या एडवेंटिशिया जो भी लेयर यहां पर पाई जाए, OESOPHAGUS में एडवेंटिशिया की लेयर पाई जाती है। तो आपको यहां पर याद रखना है कि जनरल जीआई ट्रैक का जो पैटर्न है उसमें ऑरबैक्स प्लेक्सस या माइंट्रिक प्लेक्सस एक्लेशिया कार्डिया में अब्सेंट होते हैं। इस पर बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया है, कई बार ऑरबैक्स प्लेक्सस, कई बार माइंट्रिक प्लेक्सस कह करके भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। इसका कॉज कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए हम आ, समझ सकते हैं कि ये ऑटोनॉमिक नर्व्स जो कि OESOPHAGUS को अपनी सप्लाई देती हैं वो ऑरबैक्स प्लेक्सस और मिजनर्स प्लेक्सस बनाती हैं। यहाँ पर किसकी एब्सेंस है? क्या मिजनर्स प्लेक्सस की एब्सेंस है? नहीं, यहाँ पर एब्सेंस होती है ऑरबैक्स प्लेक्सस की या फिर माइंट्रिक प्लेक्सस जिसका दूसरा नाम है, उसकी एब्सेंस होती है। तो इसके कारण आ, आप ऑरबैक्स प्लेक्सस की एब्सेंस होने की वजह से एक्लेसिया कार्डिया की कंडीशन देखने को मिलती है। यहाँ पर बेरियम बेरियम स्वेलो रेडियोग्राफी की फाइंडिंग में आपको बीक लाइक स्ट्रक्चर के रूप में आ, हमें नजर आती हैं चीजें। आप देख सकते हैं बेरियम स्वेलो के बाद जो रेडियोग्राफिक फाइंडिंग होती है इसमें आप ओसोफेजियल बॉडी की डायलेशन को देख सकते हैं। यहां पर नीचे की ओर स्ट्रक्चर होगा, ये बर्ड पीक या बीक जो भी आप कह लें, बर्ड बीक चोंच जैसा ये टैपरिंग होती है OESOPHAGUS में, जो कि गैस्ट्रो एसोफेजियल जंक्शन पर देखने को मिलता है। इसे हम सिग्मॉइड या मेगा OESOPHAGUS फाइंडिंग कहते हैं।
जैसे मेगा कोलन होता है वैसे ही मेगा OESOPHAGUS कंडीशन कहां पर होती है, ऐसे भी करके क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक्लेशिया कार्डिया के सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं, तो ये ज़रूरी नहीं है कि हर बार प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग हो। इस अधिकतर मामलों में जब शुरुआती कंडीशन होती है तो स्वेलो करने में दिक्कत होगा, चेस्ट में पेन होगा, हार्ट बर्न होगा, हिकअप्स होंगे, वेट लॉस होगा क्योंकि पर्सन सही तरीके से खा नहीं पाते हैं।